नमस्कार, मैं हूं अतुल सिंघल। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम AGRADOOT में। दोस्तों, कार्यक्रम AGRADOOT में हम समाज की ऐसी हस्तियों से बातचीत करते हैं जिन्होंने अपनी मेहनत, लगन और ईमानदारी से समाज में एक मुकाम हासिल किया हो और वो समाज को दिशा दिखाने का काम भी कर रहे हों। आज इस कार्यक्रम में हमारे AGRADOOT हैं श्री सुशील गुप्ता। सुशील गुप्ता राज्यसभा सांसद हैं, आम आदमी पार्टी से, समाज सेवी हैं। उन्होंने शिक्षा और स्वास्थ्य के जगत में काफ़ी कार्य किया है। Dr Sushil Gupta से बातचीत शुरू करने से पहले हम उनके एक प्रोफाइल पर नज़र डालते हैं और देखते हैं कि कैसे उन्होंने हरियाणा के एक छोटे से गांव से दिल्ली आकर सफलता हासिल की है और एक मुकाम हासिल किया है। गुप्ता जी, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आप एक लंबे समय से अलग-अलग संस्थाओं से जुड़े हैं, जो आपका प्रेरणा है उसका स्रोत क्या रहा?
देखिए, मैं हरियाणा के जिला जींद में सामलोकला गांव में पैदा हुआ। हालांकि मेरा गांव मॉडल विलेज था, उस समय वहाँ पे हॉस्पिटल भी था, स्कूल भी था। 1961 की बात कर रहा हूँ मैं। बिजली भी थी, परंतु मैं देखता था कि मेरे आसपास के जितने भी गांव थे, बच्चों को 10-10, 15-15 किलोमीटर पैदल पढ़ने के लिए जाना पड़ता था। बीमारी की कोई इलाज नहीं थे। तो मेरे मन में ये आता था कि ये सुविधाएं गांव के स्तर पे होनी चाहिए अगर हिंदुस्तान को विकसित करना है तो, अन्यथा हिंदुस्तान का विकसित होना बहुत मुश्किल काम है। तीसरी क्लास में मैं दिल्ली आ गया। दिल्ली के नगर निगम के स्कूल के अंदर मैं पढ़ा। उसके बाद जनकपुरी डी ब्लॉक के स्कूल में पढ़ा, नांगल राय हम रहते थे उस समय। फिर धीरे धीरे एजुकेशन मैंने दिल्ली से ली। तो मैंने अपने बच्चों को मसूरी के अंदर दाखिल कराया, मेरी दोनों बेटियों को।
जी।
हर महीने मैं जाता मिलने के लिए, 300 किलोमीटर यहां से जाना और 300 किलोमीटर आना, 2 दिन लगते थे।
जी।
बच्चों को दाखिल कराने के चक्कर में मैंने एसेस किया कि हिंदुस्तान के अंदर जितने आवासीय विद्यालय हैं वो सारे हिल स्टेशंस पे हैं,
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
मेट्रो सिटीज के अंदर नहीं है।
मसूरी में हो गए, नैनीताल में हो गए, दार्जिलिंग में, इस तरह से। जी जी जी।
सब सब हिल स्टेशंस पे थे,
अंग्रेज़ों की बनाई व्यवस्था रही होगी मेरे ख्याल में ये।
मेट्रो सिटीज़ में नहीं थे, क्योंकि पहले एयर कंडीशन नहीं होते थे, बच्चों को सुख सुविधाओं के लिए, मौसम के लिए वो वहाँ बनने लगे।
जी।
मैंने ये महसूस किया कि सारी दुनिया से लोग जब पढ़ने के लिए हिंदुस्तान में बच्चों को भेजते हैं, पहले मेट्रो सिटीज़ में उतरते हैं, फिर वहाँ से सबर्ब्स में हिल स्टेशन की तरफ जाते हैं, चाहे वो दिल्ली उतरे, चाहे वो बॉम्बे उतरे, चाहे कलकत्ता उतरे, चेन्नई उतरे, कहीं उतरे।
कोई मसूरी जा रहा है, कोई नैनीताल जा रहा है, जी।
हाँ जी। अब मेरे मन के अंदर ये बात भी आई कि अगर बच्चों को आधुनिक वातावरण के अंदर एक्सपोजर देना है तो ये आवासीय विद्यालय मेट्रो सिटीज़ के अंदर होने चाहिए, मेट्रो सिटीज़ के नज़दीक होने चाहिए, ताकि मनुष्य का समय बच सके और गांव-गांव में अच्छे स्कूल और कॉलेज होने चाहिए ताकि हिंदुस्तान आगे बढ़ सके।
जिनका एक अच्छा स्तर हो ऐसे स्कूल बनने चाहिए।
और यही, यही मेरे प्रेरणा का स्रोत भी बना। मैंने पहला स्कूल दिल्ली देहात में बनाया, तो मैंने मसूरी से अपनी बेटी को निकलवाया, बेटा मॉडर्न स्कूल में पढ़ता था उसको निकाला। पहले विद्यार्थी उस स्कूल के अंदर वो बनाए। मैंने मन के अंदर ये बात लाया कि अगर मैं अपने बच्चों को जिस स्कूल के अंदर शिक्षा नहीं दे सकता, उसका स्तर मैं ऐसा नहीं समझता, तो दुनिया के बाकी बच्चे खराब करने का मेरा कोई अधिकार नहीं।
बिल्कुल ठीक बात है, बहुत खूबसूरत।
और ये शुरुआत यहाँ से हुई और इसको आप प्रेरणा कहें, रास्ता कहें, एक सोच कहें, ये सोच यहाँ से बनी।
एक दिशा में आपको मिल गई इससे जो है।
जी।
उसके बाद आपने स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी काफ़ी काम किया, स्वास्थ्य सेक्टर में भी जो है आप उसके प्रधान भी रहे हैं हॉस्पिटल के।
देखिए, आज, आज कोरोना महामारी फैली हुई है।
जी।
कोरोना को मैं दरकिनार कर दूं, सारे दुनिया के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोग मेडिकल हेल्प ना मिलने के कारण मरते हैं और मेडिकल नेग्लिजेंसी से मरते हैं। किसी भी दुनिया में बड़े से बड़े एक्सीडेंटों की मैं बात करूं, सब चीजों को भूल जाएं, मेडिकल हेल्प ना मिलना
समय पर सम, हाँ, इलाज ना हुआ या फिर किसी ने लापरवाही कर उचित नहीं हुआ,
और इलाज उचित नहीं हुआ, संसाधनों के अभाव के अंदर, हॉस्पिटल्स के अभाव के अंदर, प्रशिक्षित डॉक्टर्स और मेडिकल पैरामेडिकल कर्मचारियों के अभाव के अंदर, तो मेरे मन के अंदर आई कि अच्छे हॉस्पिटल बने, मैं उनसे जुड़ूं। उस, मैं maharajaagrasen hospital charitable trust से जुड़ा।
छः साल में इसका अध्यक्ष रहा, उससे पहले जनरल सेक्रेटरी रहा, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट रहा, मेंबर कंट्रोल बोर्ड रहा।
जी।
लगभग बीस पच्चीस साल मैंने वहाँ के माध्यम से सेवा में गुजारे।
हर हर पोस्ट पे आप हर पद पे रहे हाँ। काफ़ी काम किया।
उस हॉस्पिटल को मैंने जेसीआई एक्रेडिटेड कराया, एनएबीएच एक्रेडिटेशन कराया, 400 बेड का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल वो बना, 100 बेड का हमने द्वारका में बनाया। एक 900 बेड की शुरुआत मेडिकल यूनिवर्सिटी के साथ, मेडिकल कॉलेज के साथ, पैरामेडिकल कॉलेज के साथ, नर्सिंग कॉलेज के साथ हमने बहादुरगढ़ के अंदर की।
बहादुरगढ़ में की है जी।
तो मेरा मन ये रहा कि हम शिक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र के अंदर अगर परिवर्तन लाए हैं तो विकसित राष्ट्र हमारे मुकाबले में कुछ नहीं है, हम उनसे ज्यादा विकसित हो जाएंगे।
हम्म।
और अगर हम शिक्षा और चिकित्सा के अंदर परिवर्तन नहीं ला पाए तो देश की आज़ादी को कितने भी दशक गुजर जाएं, उनके मुकाबले में खड़ा होना मुश्किल हो जाएगा।
बिल्कुल आपने ठीक बात कहा। और अभी जैसे हम लोग देख रहे हैं, अगर शिक्षित ये देश होता, शिक्षा अगर प्रॉपर होती, तो जितनी कोरोना महामारी इस वक्त फैली हुई है शायद उतनी भी नहीं होती। पेशेंट इससे भी कम होते, लोगों के अंदर थोड़ी अशिक्षा है, जानकारी की कमी है।
ये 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 तो एक नई डिसीज है।
जी।
देखिए, जितने भी गरीब मुल्क रहे हैं, जितने भी मुल्कों में मलेरिया इत्यादि फैलता रहा है, अगर हम दुनिया का ज्योग्राफिकल ग्राफ उठा के देखें तो उनमें कोरोना कम है। और जितने भी विकसित देश रहे हैं जहां पे मलेरिया इत्यादि का प्रकोप नहीं रहा है, वहां पे इसका कोविड का बहुत ज़्यादा असर है। हम ऐसी 1908 के अंदर एक महामारी को भुगत चुके हैं। उससे पहले चेचक की बीमारी चली थी और प्लेग की चली, तो मलेरिया की चली।
चेचक, प्लेग, मलेरिया हम्म।
बुजुर्ग बताते हैं कि गांव से एक मनुष्य का दाग दे के आते थे, दूसरी बॉडी तैयार मिलती थी।
तैयार मिलती थी जी।
ऐसी स्थिति हिंदुस्तान के अंदर थी। उस स्थिति के दौरान जब हमारे इंजेक्शन लगने शुरू हुए, मेरे भी तीन बड़े बड़े इंजेक्शन यहाँ लगे हुए हैं, पूरा निशान है, तो उनका एक बेनिफिट आज कोरोना वायरस के दौरान हिंदुस्तान जैसे अनेकों राष्ट्रों को मिल रहा है। मैं बधाई भी देना चाहूंगा इस देश के प्रधानमंत्री को, इस दिल्ली के मुख्यमंत्री को, जिन्होंने समय पे कदम उठाया, लॉकडाउन किया, अपने मानक निर्धारित किए और लोगों को इस महामारी में बहुत ज्यादा फंसने से बचाया, जी।
जी। बचाया, उनको प्रेरित किया। आपने शिक्षा, उसके बाद स्वास्थ्य को समाज सेवा का माध्यम बनाया। अब आप राजनीति में पदार्पण कर चुके हैं, तो किस तरीके से आपको लगता है कि राजनीति के माध्यम से आप लोगों की सेवा करेंगे या कर पाएंगे?
जी। देखिए, मैं एक बात बड़े स्पष्ट तौर पे कह सकता हूं, अगर हम पाँच सात दशक पहले की बात करते हैं तो राजनीतिक व्यक्ति की बहुत इज्जत इस देश में और दुनिया के सभी देशों के अंदर होती थी। वक्त बदलता गया, राजनीतिक व्यक्तियों ने समाज सेवा को छोड़ दिया और उनकी इज्जतें कम होती चली गई। अगर हम अपने जीवन का मुख्य उद्देश्य सेवा रखें तो सेवा के लिए राजनीति से बढ़िया क्षेत्र हो नहीं सकता। आप इसका उदाहरण अरविंद केजरीवाल जी को लें। उन्होंने शिक्षा और चिकित्सा के क्षेत्र के अंदर 26 परसेंट बजट लगाया शिक्षा में और 13 परसेंट बजट लगाया चिकित्सा के अंदर। आज गरीब से गरीब व्यक्ति को अच्छी शिक्षा मिल रही है। हिंदुस्तान की अन्य राज्य सरकारों की मैं बात करूँ तो उनको इस मॉडल को अपनाना पड़ेगा। मैं
आप जो हैं, हाँ, आप किस तरीके से इसको लागू करेंगे, या आप क्योंकि सांसद हैं, किस तरीके से आप देखते हैं कि एक जो राजनीति के अंदर आपने कहा कि जो राजनेताओं की छवि पिछले चार पाँच दशक में कम हुई है, गिरी है, उसको कैसे सुधारेंगे?
उसका सुधारने का सीधा सीधा रीजन है कि निस्वार्थ भाव से सेवा करनी पड़ेगी। राजनीति को फुल टाइम बिजनेस ना समझें, राजनीतिक सेवा का माध्यम है और उस सेवा के माध्यम से हम जनता की जितनी सेवा कर सकते हैं करें, परंतु घर के बच्चों की रोटी खाने के लिए इंतजाम वो अपने शुद्ध कमाई से, अपने हाथ की मेहनत से जो पैसा आएगा उससे अगर भोजन घर के बच्चों को कराएँगे तो लोग आपकी इज्जत करेंगे।
मतलब उसको व्यवसाय ना समझे, व्यवसाय अलग करें, पैसा कमाने के लिए, रोटी खाने के लिए अलग व्यवसाय करें।
उसको व्यवसाय ना समझें, अलग अपना काम करें।
बहुत बढ़िया आपने बात कही। आपने बड़ी तरक्की करी दिल्ली में आने के बाद, आपने कहा आप एमसीडी स्कूल में आप पढ़े हैं, फिर बच्चे भी, तो क्या लोगों को संदेश देना चाहेंगे कि क्या तरक्की का आपका राज है और लोग किस तरीके से जो हैं आगे बढ़ सकते हैं?
देखिए, मैं आगे बढ़ने का एक ही रास्ता है, आप जो भी व्यापार करें, आप जो भी नौकरी करें, उसमें सेवा को प्रथम लेके आए। पैसा आपके पास खुद आएगा चल के। अगर आप एक लालच में फंस जाएँगे और सेवा को भूल जाएँगे तो ना व्यापार में कामयाब हो सकते, ना आप सर्विस में कामयाब हो सकते। आप अगर हिंदू धर्म में मान्यता रखते हैं तो हिंदू धर्म में ये बात कही गई है कि सात पीढ़ी तक लक्ष्मी माता उसी के पास रुकती है जो दान पुण्य में विश्वास रखता हो, सेवा में विश्वास रखता हो। अगर ये कार्य नहीं करते हैं तो लक्ष्मी का आशीर्वाद लंबे समय तक वहां नहीं रहता। आप बिरला की बात करें,
बिल्कुल ठीक बात।
हिंदुस्तान का पुराना बड़ा औद्योगिक घराना है
टाटा बिरला।
टाटा और बिरला।
टाटा जी ने तो अभी भी पंद्रह सौ करोड़ रुपए शायद।
टाटा ने आज तक आज तक अपने नाम एक रुपए की प्रॉपर्टी नहीं कराई।
हम्म, हम्म,
टाटा के किसी भी परिवार के सदस्य ने एक रुपए की प्रॉपर्टी नहीं कराई, सिवाय ग्रेवयार्ड में कुछ गज जमीन खरीदते कि अंतिम में शरीर वहां जाए। जो कुछ है कंपनी का है या ट्रस्ट का है। बिरला जी ने भी जहां जहां मंदिर बनाए, धर्मशाला बनवाई, हॉस्पिटल बनाए, तो उनका नाम चलता आ रहा है। आज कोविड के अंदर एक अच्छा पैसा इन परिवारों ने इन्होंने दिया, परंतु जो ताजा अमीर होता है और वो समझने लगे कि देश का माल मेरा ही है, चाहे वो बैंकों का हो चाहे पब्लिक का हो, शेयर मनी के माध्यम से, तो मुझे ऐसा लगता है कि ऊपर जो प्रकृति का इंसाफ है ना, वो साथ साथ ही चलता है, आज कोविड के अंदर इतने बड़ी महामारी फैली है, परंतु जिस प्रकार दिन और रात बन के मनुष्य रिजनरेट करता है, प्रकृति ने भी रिजनरेट किया है।
साथ साथ चलेगा बिल्कुल। इस इस लॉकडाउन में गुप्ता जी, अग्रवाल समाज ने, पूरे समाज ने, लेकिन अग्रवाल समाज ने बहुत बड़ी भागीदारी निभाई है। लोगों को समाज सेवा के माध्यम से उन तक खाना पहुंचाना, उनका ध्यान रखना। मेरे दो सवाल इकट्ठे हैं कि क्या संदेश आप समाज को भी देना चाहेंगे अपने, और दूसरा क्या एक सकारात्मक पहलू देखते हैं आप इस लॉकडाउन का और इस बीमारी का, कि क्या कुछ सीखने को हमें मिला है इससे?
देखिए, समाज की जहां तक बात है, अग्रवाल समाज की जहां तक बात है, इतिहास से उठा के देखते हैं जहां से अग्रवाल समाज बना अग्रोहा से, maharajaagrasen जी ने उसी समय कह दिया था कि अपनी शुद्ध कमाई में से दस प्रतिशत, दसवां हिस्सा आप गरीबों के भलाई के लिए निकालो। तब से लेकर आज तक निकलता आ रहा है। वो हिंदुस्तान की आज़ादी की लड़ाई हो, उससे पहले भामाशाह की अगर मैं बात करता हूँ, या जितने भी तूफान आए, भूकंप आए, बाढ़ आई, और आज ये कोविड जैसी महा सबसे बड़ी महामारी, इस समाज ने आगे बढ़ के सेवा की है।
बिल्कुल।
तो समाज के लोगों से मैं निवेदन इसलिए करना चाहता हूं कि जो मैंने इस बातचीत के बीच में कहा था कि लक्ष्मी वहां रुकती है, आपके पास भी लक्ष्मी का वरदान इसलिए कि आप सेवा करते हैं। इस धर्म को छोड़ना मत, सेवा सबसे बड़ा धर्म है। अगर इसको छोड़ दिया तो माता लक्ष्मी रूस के चली जाएगी। ये तो मेरा समाज के लिए निवेदन है।
जी।
और जहां तक कोविड के अंदर क्या मैं खूबसूरती ढूंढ रहा हूं, मैं ढूंढ रहा हूं कि जो परिवारों के साथ हमने समय देना शुरू किया,
कोई सक... हाँ,
मेरा पोता है, अब मैं उसके साथ पूरा दिन खेलता हूँ, वो मेरे साथ खेलता है, परिवारों के संबंध सुधरे हैं, वातावरण इतना शुद्ध हो गया है कि दिल्ली के ऐसे अंदर ऐसी हवा कभी दिखी नहीं थी। रात को तारे स्पष्ट दिखते हैं यहाँ पे।
जी।
गंगा और यमुना जैसी बड़ी बड़ी नदियां का नल जल बिल्कुल निर्मल हो गया है।
वो बिल्कुल साफ हो जी।
तो प्रकृति भी रिजनरेट कर रही है। यहाँ पे आज अजीब चिड़ियाओं की चिड़चिड़ाहट सुनती है।
यहाँ पे सुनाई दे रही है, पार्क में हम लोग बैठे हैं।
हाँ, और अनेकों तरीके के पक्षी यहाँ पे दिखते हैं।
उनकी चहचहाट आ रही है।
तो मेरा तो मन में कई बार सवाल आता है, कोविड तो खत्म हो जाएगा, परंतु देश में दो चार पांच दिन का सर्दियों में और दो चार पांच दिन का गर्मियों में कंपलसरी लॉकडाउन होना चाहिए ताकि प्रकृति रिजेनरेट होती रहे।
ये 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 आपने आपने हमारे मन की बात कह ली, इस बात को हम दिखा भी चुके हैं और बोल भी चुके हैं, इसको काफ़ी समर्थन मिला है।
<laughs> जी। अच्छा अच्छा,
और चलिए, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कार्यक्रम AGRADOOT के लिए।
धन्यवाद।
Dr Sushil Gupta जो राज्यसभा से सांसद हैं, उनसे हमने AGRADOOT में चर्चा की। समाज के एक प्रतिष्ठित व्यक्ति हैं। उन्होंने कहा कि निर्विकार भाव से बिना किसी लालच के अगर हम सेवा करेंगे समाज की तो समय, समाज हमें बहुत कुछ देगा और सफलता का राज भी यही है। राजनीतिज्ञों को भी उन्होंने संदेश दिया कि सेवा को और काम धंधे को, व्यवसाय को, दोनों को अलग रखना चाहिए। आप राजनीति में धर्म को ला सकते हैं, लेकिन धर्म के काम के अंदर राजनीति को मत लाइएगा। और हम ये चाहेंगे कि जिस तरीके से सुशील गुप्ता जी ने एक मुकाम हासिल किया है समाज के अंदर, सुशील जी और तरक्की करें और साथ में आप लोग भी उस मुकाम तक पहुँचें, उनके बताए रास्तों को अपनाएं। अपने इस कार्यक्रम में हम किसी नए शख्सियत से आपको मिलवाएंगे अगले सप्ताह। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।